दोस्तों नमस्कार, मैं सबों का पुनः अपने मंच Thakur Saheb Bihar पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज कुछ दिनों से दोस्तों दिल्ली में एक राजनीतिक ड्रामेबाजी का दौर शुरू है और सच बताऊं तो हंसी आती है इनकी ड्रामेबाजियों को देखकर। इसमें एक अव्वल दर्जे के ड्रामेबाज हैं जिनके कुछ लाइन बोलना चाहूँगा। वो कल टीवी पर आए थे, हमेशा आ जाते हैं, और बोलने लगे, मैं देश के लिए चिंतित हूँ, मैं मनीष और सत्येंद्र के लिए चिंतित नहीं हूँ। वो बहुत बहादुर इंसान है, कट्टर ईमानदार इंसान है। सत्येंद्र नौ महीने से तिहाड़ में है, मनीष भी दस पंद्रह महीने रह सकते हैं। अरे यार, लोगों को मूर्ख बनाने के बजाय दिल्ली और देश की जनता से माफी मांग लो तुम लोग। हम आम जनता का दिल इतना बड़ा है कि तुम्हें जरूर माफ कर देंगे और फिर से मौका देंगे, लेकिन ये कब तक ड्रामेबाजियां करोगे यार? तुम्हारी पोल पट्टी खुल चुकी है भाई, तुम एक्सपोज हो चुके हो। ये बीजेपी और मोदी को गाली देने से क्या मिलने वाला है? तुमको क्या लगता है सिर्फ तुम लोग ही पढ़े लिखे हो? एक गड्ढा साहब तुम्हारा अकाउंटेंट है, वो बोलता है भाजपा वालों दस हजार करोड़ में कितने जीरो होते हैं बता दो। हद है यार, मैथ का क्लास लेने आया तू दिल्ली सरकार में। उस अकाउंटेंट की अकाउंटेंसी के चलते तो ये हाल कर दिया तुम लोगों ने दिल्ली का। अब सुनने में आया है कि टल्ली सरकार पंजाब में भी उसे भेज दिया तुम लोगों ने, जाओ कुछ अकाउंट वहां भी देखो। संभल के रहना मान साहब, ये जिधर जाता है उधर ही ये गड्ढा साहब तबाही मचा देता है। तो भाई भाजपा और मोदी से कोई मतलब ही नहीं हम आम जनता को। हमें तो मतलब है हमारी एजेंसियों के आरोपों से उसका जवाब चाहिए। तुम हर बार जब टीवी पर आते हो, भाजपा ने ये किया, अपने दोस्तों को छोड़ा हुआ है, हमारे कट्टर ईमानदार सत्येंद्र को भेज दिया, कट्टर ईमानदार। यार दस महीने से तुम्हारा नंबर वन नंबर टू मंत्री जेल में है और तुम उसको सीरियस ले ही नहीं रहे। तुम बोलते हो मजाक चल रहा है। पूरे हिंदुस्तान की ज्यूडिशियरी मजाक है तुम्हारे लिए।
एजेंसियां गलत कर देती है तो क्या हुआ, चलो जुडिशियरी को समझ में नहीं आ रहा, क्यों नहीं बेल दे रही सत्येंद्र जैन को? वो इतना सीरियस मैटर है, सेल कंपनियां और मनी लॉन्ड्रिंग का ईडी के केस में फंसा हुआ है तुम्हारा बंदा, और तुम हंस रहे हो, मूर्ख बना रहे हो लोगों को। यार कितने दिनों तक ऐसे चलेगा? आज तुम लोग मनीष सिसोदिया को फिर से वही ब्रांडिंग किए जा रहा है, वो जेल चला गया, पांच दिन सात दिन रिमांड में रहा, फिर भी वो ईमानदारी बना हुआ है तुम्हारे लिए। यार माफी मांग ले, समझा रहा हूं भाई, माफी मांग देश की जनता से जिसने तुमको अपने सर पर बिठाया। एक तो तुमने उसके सर पे मूत दिया और अब बोल रहे हो मूता भी नहीं, वो तो पानी गिराया था। ऐसा थोड़े ना चलता है यार। ठीक है, तुम समझते हो मूर्ख है जनता, कुछ भी बोल देंगे। सारे एमबीए वालों को नेता बनाया हुआ है, मैनेजमेंट गुरु हैं हम लोग, बच्चों से लिखवाएंगे मनीष चाचा जेल में, हम लोग खाना नहीं खाएंगे, मनीष चाचा जिंदाबाद, आई लव यू मनीष। क्या यार नाटकबाजी की इम्तहा कर दी भाई तुम लोगों ने। ऐसे नहीं चलता भाई। बहुत विश्वास किया था देश की जनता ने आप लोगों पर और दो दो राज्य की सत्ता दी, और इस तरीके से एक्सपोज होने के बाद तुम लोग थेथरलॉजी मत करो मेरे भाई, प्लीज प्रायश्चित करने का सोचो। दोस्तों, बहुत एनॉयड होने के बाद मैंने व्यूअर्स इस तरह की वीडियो बनाई है और ये एडवाइस मैं देना चाहता हूं aam aadmi party के तमाम नेताओं को जो कि सिर्फ और सिर्फ थेथरलॉजी कर रहे हैं, वो अपने ऊपर लगे आरोपों पर कुछ नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ बीजेपी और मोदी को कटघरे में खड़ा करके वो समझते हैं कि हम बेकसूर साबित हो जाएंगे। नहीं होने वाले हो। तुम्हें बताना पड़ेगा कि तुमने क्यों पांच परसेंट से बारह परसेंट किया, उन लाइसेंस धारियों का प्रॉफिट किसके कहने पर किया, और वो ड्राफ्ट साउथ इंडिया के साउथ इंडिया के किस स्टेट से क्यों आया, क्यों लीकर पॉलिसी का ड्राफ्ट किस, किसी बाहरी स्टेट में तैयार होके दिल्ली को भेजा जा रहा था। इन सब सवालों का जवाब दो ना। तुम्हारे एक्साइज मिनिस्टर ने इतने सारे फोन बदले, वो फोन कहाँ है, क्यों तुमने फेंक दिए? इतने बड़े आदमी हो कि तुमने दस दस आईफोन, चौदह चौदह आईफोन फेंक दिए। यार हम लोग एक आईफोन नहीं खरीद पा रहे, सोच के थक गए। पिछले दो सालों से प्लान कर रहे हैं एक आईफोन ले लेते हैं, इस बार थर्टीन ले लेते हैं, इलेवेंथ से सोच रहा हूं यार इलेवेंथ आ गया ले लेंगे, ट्वेल्व आ गया, थर्टीन फोर्टीन आ गया, अभी तक नहीं ले पाया। तुमने चौदह आईफोन फेंक दिए, किसका पैसा था वो? बेशर्मो, शर्म करो, चुल्लू भर पानी में डूब मरो। और अगर माफी नहीं मांगते हो तो तुम्हारी राजनीति निश्चित रूप से खत्म हो जाएगी। मेरे जैसा हर आम इंसान जो यूट्यूब पर वीडियो बनाता है वो कैंपेन करे इन बेशर्मों और घोटालेबाजों के खिलाफ। हम सब सपोर्ट करेंगे आपकी वीडियो को viral कराने में। प्लीज मेरी वीडियो को भी लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और अधिक से अधिक जनता तक पहुंचाएं कि कैसे ये घोटालेबाज देश की जनता को, दिल्ली की जनता को मूर्ख समझ रहे हैं और अपने ऊपर लगे आरोपों का जवाब देने के बजाय थेथरलॉजी करके थोथले आरोप दूसरे पर लगा रहे हैं। Thank you. तब तक के लिए दुआओं में दोस्तों याद रखना, मुझे भी याद रखना, खुद का ख्याल जरूर रखना और मिलेंगे बहुत जल्दी दूसरी वीडियो में। फिर से पोल खोलने आऊंगा किसी न किसी राजनेता की, किसी न किसी थेथरलॉजी करने वाले शख्स की। Take care and good bye.